हाँ तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आकाश शर्मा, स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे youtube चैनल sharma ji classes में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के कुछ ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम ऐसे प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे जो अक्सर आपकी एग्जाम में पहले पूछे गए हैं और जिनके आगे भी पूछे जाने की संभावना है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों जल्दी से वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को subscribe कर लीजिए, साथ में bell icon को प्रेस कर दीजिए जिससे आपको हमारे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड होना चाहते हैं तो डिस्प्ले पर नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पर ज्वाइन लिखकर मैसेज सेंड कर सकते हैं, आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा। तो चलते हैं दोस्तों बिना देर के सीधा वीडियो की तरफ देखेंगे आज का हमारा पहला महत्वपूर्ण प्रश्न। पहला प्रश्न दोस्तों आपका बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, गुजरी महल किसने बनवाया था? Option A Raja Mansingh, option B Raja Jai Singh, option C Jivaji Rao और ऑप्शन डी दोस्तों आपका माधवराव। दोस्तों मैं आपको प्रश्न पढ़ के बताऊंगा और उसके चारों ऑप्शन बताऊंगा। इतनी देर में अगर आपको सवाल का आंसर पता है तो आपका उसका आंसर जरूर कमेंट करना है, जिससे आपको पता लगेगा कि आपके कितने प्रश्न सही होते हैं, आपकी तैयारी कितनी बेहतर है। तो दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका right answer? Option number A Raja Mansingh. आपका जो गुजरी महल है दोस्तों ये कहाँ पर स्थित है? ग्वालियर में स्थित है। ये किसने बनवाया था? राजा मानसिंह ने बनवाया था। बढ़ेंगे दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है दोस्तों अगला, जयपुर से जबलपुर जाने वाला राष्ट्रीय राजमार्ग यानी कि आपका जो नेशनल हाईवे है वो कौन सा है? Option A N H eight, option B N H eleven, option C N H twelve और ऑप्शन डी आपका एन एच थर्टीन। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका right answer? Option number C N H twelve. Jaipur से जबलपुर जाने वाला जो आपका नेशनल हाईवे वो कौन सा है दोस्तों? नेशनल हाईवे ट्वेल्व है। बढ़ेंगे दोस्तों अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न दोस्तों आपका बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजाति विश्वविद्यालय का मुख्यालय कहाँ है? Option A Jabalpur, option B Bhopal, option C Indore और ऑप्शन डी दोस्तों आपका अमरकंटक। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका right answer? Option number D Amarkantak. Indira Gandhi राष्ट्रीय जनजाति विश्वविद्यालय का जो मुख्यालय दोस्तों वो कहाँ पर स्थित है? अमरकंटक में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं। ये रहा दोस्तों आपका अगला प्रश्न, भूभाग की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है कौन सा है? Option A Madhya Pradesh, option B Maharashtra, option C Uttar Pradesh और ऑप्शन डी आपका है राजस्थान। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी।
क्या हो जाएगा right answer? Option number D Rajasthan. क्षेत्रफल की दृष्टि से जो भारत का सबसे बड़ा राज्य है वो कौन सा है दोस्तों? राजस्थान है। और अगर प्रश्न ऐसा बनता कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है तो उसका आंसर क्या होता फिर दोस्तों? उत्तर प्रदेश। क्या होता उसका आंसर? उत्तर प्रदेश। जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है उत्तर प्रदेश और क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान। तो क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number D Rajasthan. चलेंगे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न दोस्तों नदियों से पूछा गया है कि उज्जैन किस नदी के तट पर स्थित है। जब मैंने आपको मध्य प्रदेश की प्रमुख नदियां पढ़ाई थी तो ये वाला प्रश्न मैंने आपको वहां पर बताया था। अगर आपने अभी तक मेरा नदियों वाला वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों मैंने उसका लिंक दे दिया है। चार पार्ट मध्य प्रदेश की प्रमुख नदियों के मैंने डाले हुए हैं, उनके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप वहाँ जाकर वो वाले वीडियो भी देख सकते हैं। तो देखते हैं हमारा प्रश्न दोस्तों कि उज्जैन किस नदी के तट पर स्थित है। Option A Chambal, option B Narmada, option C Shipra और ऑप्शन डी है आपका बेतवा। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number C Shipra नदी। यानी कि आपका जो उज्जैन किस नदी के तट पर स्थित है दोस्तों? शिप्रा नदी के तट पर। बढ़ेंगे हमारे अगले प्रश्न की तरफ। बहुत शानदार प्रश्न दोस्तों। अगला, चंबल नदी का उद्गम स्थान कहाँ है? ये वाला प्रश्न भी मैंने आपको नदियों वाले टॉपिक में बताया था। नदियों वाला टॉपिक अगर आप मेरे पढ़ लेंगे, वीडियो देख लेंगे, तो उसके बाद आपसे मध्य प्रदेश की प्रमुख नदियों से कोई सा भी प्रश्न पूछे आपसे प्रश्न बन जाएगा। तो देखते हैं दोस्तों चंबल नदी का उद्गम स्थान कहाँ है। Option A Mhow, option B Neemuch, option C Mandsaur और ऑप्शन डी आपका खंडवा। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number A Mhow. जो चंबल नदी का उद्गम होता है दोस्तों ये कहाँ से होता है? महू से होता है। देखते हैं दोस्तों हमारा अगला प्रश्न, भारतीय मुद्रा की छपाई कहाँ होती है? Option A Bhopal, option B Dewas, option C Indore और ऑप्शन डी आपका जबलपुर। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number B Dewas. भारतीय मुद्रा की छपाई यानी कि आपकी जो नोट प्रिंटिंग प्रेस है दोस्तों ये कहाँ पर है? देवास में स्थित है। ठीक है, चलेंगे दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। ये रहा दोस्तों आपका अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश से राज्यसभा में कितनी सीटें हैं? ये वाला प्रश्न मैंने आपको मध्य प्रदेश के प्रशासनिक परिदृश्य में पढ़ाया था, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप वहां जाकर मध्य प्रदेश में प्रशासनिक परिदृश्य का वीडियो देख सकते हैं। तो देखते हैं दोस्तों मध्य प्रदेश से राज्यसभा सीटों की कितनी संख्या है। ऑप्शन ए दस, ऑप्शन बी ग्यारह, ऑप्शन सी सोलह और ऑप्शन डी आपका है अठारह। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा right answer? Option number B ग्यारह। यानी कि मध्य प्रदेश से जो राज्यसभा सीटों की संख्या है दोस्तों वो कितनी है? ग्यारह है। और लोकसभा सीटों की संख्या है वो कितनी है दोस्तों? उनतीस है। ये आपको ध्यान रखना है। और मध्य प्रदेश में विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है दोस्तों? दो सौ तीस है। देखते हैं दोस्तों हमारा अगला प्रश्न, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, सोयाबीन अनुसंधान निदेशालय कहाँ स्थित है? Option A Ujjain, option B Bhopal, option C Gwalior और ऑप्शन डी आपका है इंदौर। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा right answer? Option number D Indore. Soybean अनुसंधान निदेशालय कहाँ स्थित है दोस्तों? इंदौर में स्थित है। देखते हैं अगला प्रश्न। राष्ट्रीय उद्यान से प्रश्न पूछा गया है। ये वाला प्रश्न मैंने आपको मध्य प्रदेश के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान में बताया था। मध्य प्रदेश का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है कौन सा है? ऑप्शन ए बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन बी कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन सी माधव राष्ट्रीय उद्यान और ऑप्शन डी आपका पन्ना राष्ट्रीय उद्यान। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number B Kanha Kisli राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है। और दोस्तों ये कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? मंडला जिले में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। देखते हैं अगला प्रश्न, बहुत शानदार प्रश्न है अगला दोस्तों। 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में लिंगानुपात है कितना है दोस्तों? ऑप्शन ए 920 स्त्रियां प्रति 1000 पुरुष, ऑप्शन बी 931 स्त्रियां प्रति 1000 पुरुष, ऑप्शन सी 940 स्त्रियां प्रति 1000 पुरुष और ऑप्शन डी आपका है 945 स्त्रियां प्रति 1000 पुरुष। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number B 931 स्त्रियां प्रति 1000 पुरुष, ये मध्य प्रदेश का लिंगानुपात है। ठीक है, देखते हैं दोस्तों हमारा अगला प्रश्न। अगला प्रश्न दोस्तों आपका फिर से मध्य प्रदेश के प्रशासनिक परिदृश्य से बना है। आप सभी भी गुजारिश है दोस्तों, अगर आपने मेरे Mp Gk के chapter wise video नहीं देखे तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, या फिर मैंने चैनल पर Mp Gk स्पेशल नाम से प्लेलिस्ट बनाया हुआ है जहां पर मैंने Mp Gk के chapter wise video डाले हुए, आप वो वाले वीडियो जाकर जरूर देखें। प्रश्न है आपका, मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे कौन थे? ऑप्शन ए न्यायमूर्ति पीवी दीक्षित, ऑप्शन बी न्यायमूर्ति जीपी भट्ट, ऑप्शन सी न्यायमूर्ति एपी सेन और ऑप्शन डी आपका न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्ला। इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number D न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्ला। इनका जो पूरा नाम है वो है न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायतुल्ला, जो कि मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे। देखते हैं दोस्तों हमारा अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं? Option A Motilal Vora, option B Bhagwant Rao Mandloi, option C Kailash Chandra Joshi और ऑप्शन डी आपका है कुंजीलाल दुबे। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी।
क्या हो जाएगा दोस्तों right answer? Option number D Kunjilal Dubey. ये मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे। बाकी जो तीनों आपको नाम दिए हैं, भगवंत राव मंडलोई, मोतीलाल वोरा और कैलाश चंद्र जोशी, ये मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। ठीक है, चलते हैं हमारे अगले वाले प्रश्न की तरफ। देखते हैं अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग मध्य प्रदेश से नहीं गुजरता? Option A N H seventy six, option B N H seventy seven, option C N H seventy eight और ऑप्शन डी है आपका एन एच सेवेंटी फाइव। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा दोस्तों right answer? Option number B N H seventy seven, यानी कि आपका जो नेशनल हाईवे सेवेंटी सेवन है ये मध्य प्रदेश से नहीं गुजरता है। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न दोस्तों बहुत ही सरल प्रश्न है और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपका कि मध्य प्रदेश का राज्य वृक्ष है कौन सा है? ऑप्शन ए बरगद, option B peepal, option C शीशम और ऑप्शन डी है बबूल। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बरगद। मध्य प्रदेश का जो राज्य वृक्ष है दोस्तों वो कौन सा है? बरगद है। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है मध्य प्रदेश स्टॉक एक्सचेंज लिमिटेड कहाँ स्थित है? Option A Jabalpur, option B Bhopal, option C Indore और ऑप्शन डी आपका है छिंदवाड़ा। इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा right answer? Option number C Indore. Stock exchange limited कहाँ पर स्थित है? इंदौर में स्थित है। चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न है दोस्तों अगला बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपकी हाल ही में हुई मध्य प्रदेश जेल प्रहरी परीक्षा में ये प्रश्न पूछा गया है कि मध्य प्रदेश राज्य में कुल कितने जिले हैं? ऑप्शन ए उनपचास जिले, ऑप्शन बी इक्यावन जिले, ऑप्शन सी पचास जिले और ऑप्शन डी है आपका बहत्तर जिले। तो दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका बावन। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? बावन। यानी कि दोस्तों इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो कितना हो जाएगा? बावन। मध्य प्रदेश में जिलों की कुल संख्या कितनी है दोस्तों? बावन है। आपका जो नया जिला बना है कौन सा बना है? बावनवा निवाड़ी, जो कि टीकमगढ़ से अलग होकर बनाया गया है। इस पर भी दोस्तों प्रश्न बना था जेल प्रहरी की परीक्षा में कि मध्य प्रदेश का जो नया जिला बना है बावनवा वो कौन सा है। तो आपको ध्यान रखना है कौन सा जिला है दोस्तों, निवाड़ी है। तो इसका आपका आंसर हो जाएगा कितना दोस्तों? बावन। मध्य प्रदेश में जिलों की संख्या वर्तमान में कुल कितनी है दोस्तों? बावन। ये वाला कंटेंट आपको बिल्कुल याद रखना है। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न।
बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों अगला आपका, चरण पादुका गोली कांड कहाँ हुआ था? ऑप्शन ए होशंगाबाद के निकट, ऑप्शन बी छतरपुर के निकट, ऑप्शन सी धार के निकट और ऑप्शन डी आपका रीवा के निकट। इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी छतरपुर के निकट। कहाँ हुआ था दोस्तों चरण पादुका गोलीकांड? छतरपुर के निकट। इसी से जुड़ा एक कंटेंट आपको बता देता हूँ कि आपको चरण पादुका का मेला लगता है दोस्तों, ये कहाँ पर लगता है? छतरपुर में लगता है, जिसे शहीदों का मेला भी कहा जाता है। कौन सा मेला? चरण पादुका का मेला कहाँ पर लगता है? छतरपुर में लगता है, जिसे शहीदों का मेला भी कहा जाता है। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न। ये रहा आपका अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी नदी चंबल में नहीं मिलती? अगर दोस्तों आपने मेरा Mp Gk का वीडियो देखा है नदियों वाला, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि चंबल की सहायक नदियाँ कौन कौन सी है। इसमें से आपको बताना है कि कौन सी नदी चंबल में नहीं मिलती है, यानी कि कौन सी नदी चंबल की सहायक नदी नहीं है। ऑप्शन ए शिप्रा नदी, ऑप्शन बी बेनगंगा नदी, ऑप्शन सी पार्वती नदी और ऑप्शन डी आपका है काली सिंध नदी। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number B Benganga नदी, जो कि चंबल नदी में नहीं मिलती। बाकी की जो आपकी तीनों नदियां हैं शिप्रा, पार्वती, काली सिंध, ये चंबल नदी की सहायक नदियां हैं। देखते हैं दोस्तों हमारा अगला प्रश्न। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, इनमें से कौन से राज्य की सीमा मध्य प्रदेश की सीमा से नहीं मिलती है? इससे पहले दोस्तों मैं आपको कंटेंट बता दूं एक कि मध्य प्रदेश की सीमा कुल कितने राज्यों से मिलती है? पांच राज्यों से। ये वाला कंटेंट भी आपको पता होना चाहिए। अभी हम देख लेंगे कि कौन कौन से वो राज्य हैं। अभी इनमें से हमको बताना है कि कौन से राज्य से नहीं मिलती है। Option A Paschim Bengal, option B Gujarat, option C Uttar Pradesh और ऑप्शन डी आपका है राजस्थान। इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number A Paschim Bengal. Madhya Pradesh की सीमा दोस्तों पश्चिम बंगाल राज्य से नहीं लगती है, तो कौन-कौन से पांच राज्यों से लगती है वो देख लेते हैं। गुजरात, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र। इन पांच राज्यों से आपकी मध्य प्रदेश की सीमा लगती है। एक बार और सुन लीजिए, गुजरात, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र। ठीक है, चलते दोस्तों अगले वाले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है दोस्तों कि निम्न में से कौन सा जिला सागर संभाग में आता है? Option A Raisen, option B Vidisha, option C Narsinghpur और ऑप्शन डी आपका है टीकमगढ़। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number D Tikamgarh. इनमें से कौन सा जिला है दोस्तों जो सागर संभाग में आता है? टीकमगढ़ जिला सागर संभाग में आता है। ठीक है, चलते हैं अगले वाले प्रश्न पर।
प्रश्न है अगला, निम्न में से कौन सा शहर बेतवा के किनारे स्थित नहीं है? Option A Dewas, option B Orchha, option C Sanchi और ऑप्शन डी आपका है विदिशा। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं कि आपका ओरछा, विदिशा और सांची ये तीनों बेतवा नदी के किनारे बसे हुए हैं। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए देवास। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका right answer? Option number A Dewas, जो कि बेतवा नदी के किनारे नहीं बसा है। किस नदी के किनारे बसा है दोस्तों? काली सिंध नदी के किनारे। ठीक है, देखते हैं हमारा अगला वाला प्रश्न। प्रश्न है अगला कि मध्य प्रदेश में नगर निगमों की कुल संख्या है कितनी है? ऑप्शन ए बारह, ऑप्शन बी तेरह, ऑप्शन सी सोलह और ऑप्शन डी आपका है पंद्रह। इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका right answer? Option number C सोलह। मध्य प्रदेश में नगर निगमों की कुल संख्या कितनी है दोस्तों? सोलह है। चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न देखते हैं दोस्तों अगला, मध्य प्रदेश का प्रथम सूखा बंदरगाह कहाँ स्थापित है? Option A Pithampur, option B Malanpur, option C Vijaypur, option D Mandideep. इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा right answer? Option number A Pithampur. Madhya Pradesh का प्रथम सूखा बंदरगाह कहाँ स्थापित किया गया दोस्तों? पीथमपुर में, जो कि किस जिले में आता है दोस्तों? पीथमपुर धार जिले में। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, कौन सी अनुसूचित जनजाति सामान्यतः मध्य प्रदेश में नहीं पाई जाती है? अगर दोस्तों अभी हाल ही में मैंने आपको थोड़े दिन पहले मध्य प्रदेश की प्रमुख जनजातियां पढ़ाई थी, वो वाले वीडियो जिसने देखे हैं उसको इसका आंसर ज़रूर पता होगा। अगर आपको भी वो वीडियो देखना है तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। तो दोस्तों देखते हैं कि मध्य प्रदेश में इनमें से कौन सी जनजाति नहीं पाई जाती है। Option A Garasia, option B Bhil, option C Banjara और ऑप्शन डी आपका है मुंडा। तो इसका जो दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी मुंडा। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number D Munda. इनमें से जो मध्य प्रदेश में सामान्यतः अनुसूचित जनजाति नहीं पाई जाती वो कौन सी है दोस्तों? मुंडा। चलते हैं अगले वाले प्रश्न पर। प्रश्न है अगला, किस प्रांत को सोया प्रदेश कहा जाता है? Option A Uttar Pradesh, option B Madhya Pradesh, option C Kerala और ऑप्शन डी आपका है गुजरात। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका right answer? Option number A Madhya Pradesh, जिसे क्या कहा जाता है? सोया प्रदेश। क्योंकि दोस्तों जो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक, सॉरी, जो भारत में सर्वाधिक सोयाबीन का उत्पादन करता है वो कौन सा राज्य है? मध्य प्रदेश है। इसलिए मध्य प्रदेश को सोया प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों ये वाला प्रश्न जब मैंने आपको मध्य प्रदेश का सामान्य परिचय पढ़ाया था वहाँ पर ये वाला प्रश्न आपको बताया था। चलते दोस्तों हमारे अगले वाले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है अगला, किस वर्ष छत्तीसगढ़ को मध्य प्रदेश से पृथक किया गया था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ अंठानवे, ऑप्शन बी उन्नीस सौ निन्यानवे, ऑप्शन सी दो हज़ार और ऑप्शन डी आपका है दो हज़ार एक। इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका right answer? Option number C दो हज़ार। सन दो हज़ार में छत्तीसगढ़ को मध्य प्रदेश से अलग करके एक अलग राज्य का दर्जा दे दिया गया। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न पर। प्रश्न है अगला, निम्नलिखित में से कौन कभी भी मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री नहीं रहा है? Option A Kailash Chandra Joshi, option B Virendra Sakhlecha, option C Uma Bharti और ऑप्शन डी आपका है सुभाष यादव। इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका right answer? Option number D Subhash Yadav. ये मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं। बाकी के जो आपको तीनों नाम दिए हैं, कैलाश चंद्र जोशी, वीरेंद्र सकलेचा, उमा भारती, ये मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। चलते हैं अगले वाले प्रश्न पर। प्रश्न है दोस्तों आपका अगला और आज का लास्ट प्रश्न हमारा कि मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का लगभग कितना है? ऑप्शन ए सात प्रतिशत, ऑप्शन बी नौ प्रतिशत, ऑप्शन सी ग्यारह प्रतिशत और ऑप्शन डी आपका है तेरह प्रतिशत। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी लगभग नौ प्रतिशत। भारत के कुल क्षेत्रफल का जो मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल है वो कितना परसेंट है दोस्तों? नौ परसेंट। और अगर आपसे एडजेक्ट डाटा पूछता है कि एडजेक्ट कितना परसेंट है तो उसका मैं आपको बता देता हूँ नौ दशमलव तीन आठ प्रतिशत। एडजेक्ट अगर परसेंट आपसे पूछे कि मध्य प्रदेश का जो क्षेत्रफल है भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना है तो नौ दशमलव तीन आठ प्रतिशत है। तो ये थे दोस्तों हमारे मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के तीस महत्वपूर्ण प्रश्न। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो का एक लाइक जरूर करें और आप चाहते हैं कि हम आगे भी आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाते रहे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही में bell icon को प्रेस कर दें जिससे आपको हमारे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे। और अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड होना चाहते हैं तो डिस्प्ले पर नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पर ज्वाइन लिखकर मैसेज सेंड कर सकते हैं, आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री महाकाल।